Spiritual Spirit की एक और ज्ञानवर्धक वीडियो में आपका स्वागत है। हमने देखा है, सांख्य का विश्लेषण द्वैतवाद में पर्यवसित है। उसका सिद्धांत यह है कि चरम तत्व प्रकृति और आत्मा समूह है। आत्मा की संख्या अनंत है तथा जिस कारण आत्मा अमिश्र पदार्थ है, उसी कारण उसका विनाश नहीं है, इसलिए वह प्रकृति से अवश्य ही स्वतंत्र है। प्रकृति का परिणाम होता है तथा वह यह समग्र प्रपंच प्रकाशित करती है। सांख्य मत के अनुसार आत्मा निष्क्रिय है, वह अमिश्र है तथा प्रकृति आत्मा के अपवर्ग तथा उसकी मुक्ति साधित करने के लिए ही इस समग्र प्रपंच जाल का विस्तार करती है तथा आत्मा जब समझ पाती है कि वह प्रकृति नहीं है, तभी उसकी मुक्ति होती है। दूसरी ओर हमने यह भी देखा है कि सांख्यवादियों को बाध्य होकर स्वीकार करना पड़ा था कि प्रत्येक आत्मा ही सर्वव्यापी है। आत्मा जब अमिट पदार्थ है तब वह ससीम हो नहीं सकती, क्योंकि समग्र सीमाबद्ध भाव देश, काल अथवा निमित्त द्वारा बना होता है। आत्मा जब संपूर्ण रूप से इन सब के अतीत है, तब उसमें ससीम भाव कुछ रह नहीं सकता। ससीम होने पर उसे देश के भीतर रहना होगा और इसका अर्थ है उसकी एक देह अवश्य ही रहेगी तथा जिसकी देह है वह अवश्य प्रकृति के अंतर्गत है। यदि आत्मा का आकार होता तब तो आत्मा प्रकृति से अभिन्न होती। अतएव आत्मा निराकार है, वह यहां, वहां अथवा और कहीं है, यह नहीं कहा जाता। वह अवश्य ही सर्वव्यापी होगी। सांख्य दर्शन इससे आगे और अधिक नहीं गया। सांख्यवादियों के इस मत के विरुद्ध वेदांतवादियों की प्रथम आपत्ति यह है कि सांख्य का विश्लेषण संपूर्ण नहीं है। यदि प्रकृति एक अमिश्र वस्तु हो एवं आत्मा भी अमिश्र वस्तु हो, तो दो अमिश्र वस्तुएं हुई हो और जिन सब युक्तियों से आत्मा का सर्वव्यापी होना प्रमाणित हो, वे युक्तियां प्रकृति के पक्ष में भी प्रयुक्त हो सकेंगी। इसलिए वह समुदय देश काल निमित्त के अतीत होगी। प्रकृति यदि इस प्रकार की ही हो तो उसका किसी प्रकार परिणाम अथवा विकास नहीं होगा। इससे निष्कर्ष निकला कि दो अमिश्र अथवा पूर्ण वस्तुएं स्वीकार करनी होती हैं और यह असंभव है। वेदांतीगण का इस संबंध में कौन सा सिद्धांत है? उनका सिद्धांत यह है कि स्थूल जड़ से लेकर महत अथवा बुद्धि तत्व तक प्रकृति का समग्र विकार जब अचेतन है, तब जिससे मन चिंतन कर सके एवं प्रकृति काम कर सके, उसके लिए उनके पीछे उनके परिचालक शक्ति स्वरूप एक चैतन्यवान पुरुष का अस्तित्व स्वीकार करना आवश्यक है। वेदांती कहते हैं, समग्र ब्रह्मांड के पीछे यह चैतन्यवान पुरुष विद्यमान है, उसे ही हम ईश्वर कहते हैं। इसलिए यह जगत उससे पृथक नहीं है। वह जगत का केवल निमित्त कारण ही नहीं है, वरन उपादान कारण भी है। अतएव यही प्रकृति का कारण स्वरूप है। द्वैत, विशिष्टाद्वैत अथवा अद्वैत वेदांत के जितने विभिन्न रूप अथवा विभाग हैं, सभी का यही प्रथम सिद्धांत है कि ईश्वर इस जगत के केवल निमित्त कारण नहीं है, वे उसके उपादान कारण भी हैं। जो कुछ जगत है सभी वे हैं। वेदांत की दूसरी सीढ़ी ये है कि ये जो आत्माएं हैं, ये भी ईश्वर के अंश स्वरूप हैं, उसी अनंत अग्नि के एक स्फुलिंग मात्र हैं, अर्थात जैसे बृहत अग्निराशि से सहस्र सहस्र अग्निकण निकलते हैं, उसी प्रकार उस पुरातन पुरुष से सब आत्माएं बहिर्गत हुई हैं। यहां तक तो ठीक हुआ, किंतु इस सिद्धांत से भी तृप्ति नहीं हो रही है। अनंत का अंश इन शब्दों का अर्थ क्या है? अनंत जो है वह तो अविभाज्य है। अनंत का कदापि अंश हो नहीं सका। पूर्ण वस्तु कदापि विभक्त हो नहीं सकती। तो फिर यह जो कहा गया आत्मा समूह उनसे स्फुलिंग के समान निकला है, इन शब्दों का तात्पर्य क्या है? अद्वैत वेदांती इस समस्या की इस प्रकार मीमांसा करते हैं कि वास्तव में पूर्ण का अंश नहीं है। वे कहते हैं प्रत्येक आत्मा वास्तव में उनका अंश नहीं है, प्रत्येक ही वास्तव में वही अनंत ब्रह्म स्वरूप है। तब इतनी आत्माएं किस प्रकार आईं? लाख लाख झलकणों पर सूर्य का प्रतिबिंब पड़कर लाख लाख सूर्य के समान दिखाई पड़ रहा है तथा प्रत्येक झलकण में ही क्षुद्र आकार में सूर्य की मूर्ति विद्यमान है। इसी प्रकार ये सब आत्माएं प्रतिबिंब रूप हैं, सत्य नहीं। वे वास्तव में वही मैं नहीं हैं जो इस जगत के ईश्वर हैं, ब्रह्मांड के अविभक्त सत्ता स्वरूप। अतएव ये सब विभिन्न प्राणी, मनुष्य, पशु इत्यादि सब प्रतिबिंब रूप हैं। वे प्रकृति के ऊपर पड़े हुए मायामय प्रतिबिंब मात्र हैं। जगत में एकमात्र अनंत पुरुष हैं तथा वे पुरुष आप, मैं इत्यादि रूप में प्रतीयमान हो रहे हैं, किंतु यह भेद प्रतीति मिथ्या के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। वे विभक्त नहीं होते, विभक्त हुए हैं ऐसा बोध मात्र होता है तथा उन्हें देश काल निमित्त के जाल के भीतर से देखने के कारण ही यह आपात प्रतीयमान विभाग अथवा भेद हुआ है। हम जब ईश्वर को देश काल निमित्त के जाल के भीतर से देखते हैं तब हम उन्हें जड़ के समान देखते हैं। जब और कुछ उच्चतर भूमि से साथ ही उसी जाल के भीतर ही उन्हें देखते हैं तब उन्हें पशु के रूप में और कुछ उच्चतर भूमि से मनुष्य के रूप में और ऊंचे जाने पर देव के रूप में देखा करते हैं। तथापि वे जगत ब्रह्मांड की एक अनंत सत्ता है एवं हम ही वह सत्ता स्वरूप हैं। हम ही वह हैं, आप भी वह हैं, उनका अंश नहीं, समग्र ही। वे अनंत ज्ञाता स्वरूप में समग्र प्रपंच के पीछे खड़े हैं तथा वे स्वयं समग्र प्रपंच स्वरूप हैं। वे विषय विषयी दोनों ही हैं। वे ही मैं हूं, वे ही आप हैं। यह किस प्रकार हुआ? यह विषय निम्नलिखित रूप से समझाया जा सकता है। ज्ञाता को किस प्रकार जाना जाएगा? ज्ञाता कदापि निज को जान नहीं सकता। हम सब कुछ देख पाते हैं किंतु अपने को देख नहीं पाते। वही आत्मा जो ज्ञाता और सबका प्रभु है, जो प्रकृत वस्तु है, वही जगत की समग्र दृष्टि का कारण है, किंतु उसके पक्ष में प्रतिबिंब के अतिरिक्त अपने को देखना अथवा अपने को जानना असंभव है। आप दर्पण के बिना अपना मुंह देख नहीं पाते, उसी प्रकार आत्मा भी प्रतिबिंबित हुए बिना अपना स्वरूप देख नहीं पाती। इसीलिए यह समग्र ब्रह्मांड आत्मा का निज की उपलब्धि का यत्न स्वरूप है।
जीवद्रव्य में उसका प्रथम प्रतिबिंब प्रकाशित होता है, उसके पश्चात उद्भिद, पशु आदि उत्कृष्ट प्रतिबिंब ग्राहक से सर्वोत्तम प्रतिबिंब ग्राहक पूर्ण मानव में उसका प्रतिबिंब प्रकाशित होता है। जैसे कोई मनुष्य अपना मुंह देखने की इच्छा करके कीचड़ से युक्त क्षुद्र जलाशय में देखने का प्रयत्न करके मुंह की एक बाह्य सीमा रेखा देख सका, उसके पश्चात उसने कुछ अधिक निर्मल जल में कुछ अधिक उत्तम प्रतिबिंब देखा, उसके पश्चात उज्ज्वल धातु में उसकी अपेक्षा भी श्रेष्ठ प्रतिबिंब देखा, अंत में एक दर्पण लेकर उसमें देखा, तब वह स्वतः ठीक जैसा है, बिल्कुल वैसा ही उसने अपने को प्रतिबिंबित देखा। अतएव विषय और विषयी उभय स्वरूप उसी पुरुष का सर्वश्रेष्ठ प्रतिबिंब है, पूर्ण मानव। आप अब देख पाएंगे कि मानव स्वभाववश ही क्यों सब वस्तुओं की उपासना किया करता है तथा सभी देशों में पूर्ण मानवगण क्यों स्वभावतः ईश्वर के रूप में पूजित होते हैं। आप मुंह से कुछ भी क्यों न कहिए, इनकी उपासना अवश्य ही करनी होगी। इसलिए लोग ईसा मसीह अथवा बुद्ध आदि अवतार गण की उपासना करते हैं। वे अनंत आत्मा के सर्वश्रेष्ठ प्रकाश स्वरूप हैं। आप अथवा मैं ईश्वर के संबंध में चाहे जो धारणा क्यों न करें, ये उसकी अपेक्षा उच्चतर है। एक पूर्ण मानव इन सब धारणाओं की अपेक्षा श्रेष्ठतर है। उसमें ही जगत रूप वृत्त संपूर्ण होता है। विषय और विषयी एक हो जाते हैं। उसका सब भ्रम और मोह चला जाता है। इनके स्थान पर उसे यह अनुभूति होती है कि वह चिरकाल से ही उसी पूर्ण पुरुष के रूप में विद्यमान है। तो फिर यह बंधन किस प्रकार आया? इस पूर्ण पुरुष के पक्ष में अवनत होकर अपूर्ण स्वभाव होना किस प्रकार संभव हुआ? मुक्त के पक्ष में बद्ध होना किस प्रकार संभव हुआ? अद्वैतवादी कहते हैं, वह किसी काल में बद्ध नहीं होता, वह नित्य मुक्त है। आकाश में नाना वर्ण के नाना मेघ आ रहे हैं, वे क्षण भर वहां ठहर कर चले जा रहे हैं, किंतु वह एक नील आकाश सदैव समान भाव से विद्यमान है। आकाश का कदापि परिवर्तन नहीं होता, मेघ का परिवर्तन हो रहा है। इस प्रकार आप सब भी पहले से ही पूर्ण स्वभाव हैं, अनंत काल से पूर्ण हैं। कुछ भी कदापि आपकी प्रकृति को परिवर्तित कर नहीं सकता, कभी करेगा भी नहीं। ये जो सब धारणा है कि हम अपूर्ण हैं, हम नर हैं, हम नारी हैं, हम मन हैं, हमने चिंतन किया है और भी चिंतन करेंगे, ये सब भ्रम मात्र हैं। आप कदापि चिंतन नहीं करते। आपकी किसी काल में देह नहीं थी, आप किसी काल में अपूर्ण नहीं थे। आप इस ब्रह्मांड के आनंदमय प्रभु हैं। जो कुछ है या होगा, आप इस सबके सर्वशक्तिमान नियंता हैं। इस सूर्य, चंद्र, तारा, पृथ्वी, उद्भिद, इस जगत के प्रत्येक अंश के महान शास्ता हैं। आपकी ही शक्ति से सूर्य किरण दे रहा है, तारागण अपनी प्रभा विकीर्ण कर रहे हैं, पृथ्वी सुंदर हुई है। आपके आनंद की शक्ति से ही सब एक दूसरे से प्रेम कर रहे हैं और परस्पर आकर्षित हो रहे हैं। आप ही सबके मध्य विद्यमान हैं, आप ही सर्वस्वरूप हैं। किसे त्याग कीजिएगा अथवा किसको ग्रहण कीजिएगा, आप ही समग्र हैं। जब इस ज्ञान का उदय होता है, तब माया मोह उसी क्षण उड़ जाता है। मैं एक बार भारत की मरुभूमि में भ्रमण कर रहा था।
मैंने एक महीने से अधिक भ्रमण किया और प्रतिदिन मैं अपने सम्मुख अतिशय मनोरम दृश्य समूह, अत्यंत सुंदर सुंदर वृक्ष, सरोवर आदि देख पाता था। एक दिन अत्यंत प्यास से विह्वल हो मैंने यह इच्छा की कि एक सरोवर में जलपान करूंगा, किंतु ज्यों ही मैं सरोवर की ओर बढ़ा त्यों ही वह अंतर्हित हो गया। उसी क्षण मेरे मस्तिष्क में मानो प्रबल आघात के साथ यह ज्ञान आया कि सारा जीवन मैं जिस मरीचिका की कथा पढ़ता आ रहा हूं, यह वही मरीचिका है। तब मैं स्वयं की मूर्खता स्मरण कर हंसने लगा कि गत एक मास से लेकर मैं जो ये सब सुंदर दृश्य और सरोवर आदि देख रहा था, वे मरीचिका के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। पर मैं उस समय यह समझ न सका। दूसरे दिन सवेरे मैं फिर चलने लगा। वही सरोवर और सब दृश्य फिर से दिखाई पड़ने लगे, किंतु उसके साथ साथ उसी क्षण मुझे यह ज्ञान भी हुआ कि वह मरीचिका मात्र है। एक बार जान लेने पर उसकी भ्रम उत्पन्न करने वाली शक्ति नष्ट हो गई थी। इसी प्रकार यह जगत भ्रांति एक दिन हटेगी। यह समग्र ब्रह्मांड एक दिन हमारे सामने से अंतर्हित होगा। इसका नाम ही प्रत्यक्षानुभूति है। दर्शन केवल बात करने की बात अथवा तमाशा नहीं है। वह प्रत्यक्ष अनुभूत होगा। यह शरीर उड़ जाएगा, यह पृथ्वी एवं और जो कुछ है सभी उड़ जाएगा। हम देह अथवा हम मन हैं। यह जो हमारा ज्ञान है, यह कुछ क्षण के लिए चला जाएगा, अथवा यदि कर्म संपूर्ण क्षय हो जाए तो एकदम चला जाएगा, फिर और लौटकर नहीं आएगा। तथा यदि कर्म का कुछ अंश शेष रहे तो जैसा कुम्हार का चक्र है, हांडी बन जाने पर भी पूर्ण वेग से कुछ क्षण घूमता रहता है, उसी प्रकार माया मोह संपूर्ण रूप से दूर हो जाने पर भी यह देह कुछ दिन रह जाएगी। यह जगत, नर नारी, प्राणी सभी फिर आएंगे, जैसे दूसरे दिन भी मरीचिका दिखाई पड़ी थी। किंतु पहले के समान वे सब शक्ति विस्तार नहीं कर सकेंगे, क्योंकि साथ साथ यह ज्ञान भी आएगा कि हमने उसका स्वरूप जान लिया है, तब वे फिर बद्ध नहीं कर सकेंगे। किसी प्रकार का दुख, कष्ट, शोक फिर आ नहीं सकेगा। जब कुछ दुख कर विषय आएगा, मन उससे कह सकेगा कि हम जानते हैं तुम भ्रम मात्र हो। जब मानव यह अवस्था लाभ करता है तो उसे जीवन मुक्त कहते हैं। जीवन मुक्त का अर्थ है जीवित अवस्था में ही जो मुक्त है। ज्ञान योगी के जीवन का उद्देश्य यही जीवन मुक्त होना है। वे ही जीवन मुक्त हैं जो इस जगत में अनासक्त होकर वास कर सकते हैं। वे जल में पद्मपत्र के समान रहते हैं। वह जैसे जल में रहने पर भी जल उसे भिगो नहीं सकता, उसी प्रकार वे जगत में निर्लिप्त भाव से रहते हैं। वे मनुष्य जाति में सर्वश्रेष्ठ हैं। केवल इतना ही क्यों, सभी प्राणियों में सर्वश्रेष्ठ हैं, क्योंकि उन्होंने उस पूर्ण पुरुष के साथ अभेद भाव उपलब्ध किया है। उन्होंने उपलब्धि की है कि वे भगवान के साथ अभिन्न हैं। जितने दिन आपका ज्ञान रहता है कि भगवान के साथ आपका अत्यंत सामान्य भेद भी है, उतने दिन आपका भय रहेगा। किंतु आप जब जान लेंगे कि आप ही वे हैं, उनमें और आप में कोई भेद नहीं है, उनका समग्र ही आप हैं, तब सब भय दूर हो जाता है। वहां कौन किसको देखता है, कौन किसी उपासना करता है। जहां एक व्यक्ति अन्य को देखता है, एक व्यक्ति अन्य की बात सुनता है, वह नियम का राज्य है।
जहां कोई किसी को नहीं देखता, कोई किसी से बात नहीं करता, वह ही सर्वश्रेष्ठ है, वह ही भूमा है, वही ब्रह्म है। आप ही वह हैं एवं सर्वदा ही वह हैं। तब जगत का क्या होगा, हम जगत का क्या उपकार कर सकेंगे, इस प्रकार के प्रश्न ही वहां उदय नहीं होते। यह उस शिशु के प्रश्न के समान है, हमारे बड़े होने पर हमारी मिठाई का क्या होगा। बालक भी कहा करता है, हमारे बड़े होने पर हमारी गोलियों की क्या दशा होगी, तो हम बड़े नहीं होंगे। छोटा लड़का भी कहता है, हमारे बड़े होने पर हमारे पुतले पुतलियों की क्या दशा होगी। इस जगत के संबंध में ये सब प्रश्न भी उसी प्रकार हैं। भूत, भविष्य, वर्तमान, इन तीनों काल में जगत का अस्तित्व नहीं है। यदि हम आत्मा का यथार्थ स्वरूप जान पाएं, यदि हम जान पाएं कि इस आत्मा के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है और जो कुछ है सब स्वप्न मात्र है, उसका वास्तव में अस्तित्व नहीं है, तो इस जगत का दुख, क्लेश, पाप, पुण्य कुछ भी हमको चंचल नहीं कर सकेगा। यदि उन सबका अस्तित्व ही न रहे तो किसके लिए और क्यों हम कष्ट करेंगे। ज्ञान योगीगण यही शिक्षा देते हैं। अतएव साहस का अवलंबन करके मुक्त होइए। आपकी चिंतन शक्ति आपको जितनी दूर तक ले जा सके, साहसपूर्वक उतनी दूर आगे बढ़िए एवं साहसपूर्वक उसे जीवन में परिणत कीजिए। ये ज्ञान लाभ करना बड़ा कठिन है। ये महासाहसी का कार्य है। जो सब पुतलियां तोड़कर फेंक देने का साहस करता है, केवल मानसिक और कुसंस्कार रूपी पुतलियां में नहीं, इंद्रिय द्वारा भोग्य विषय समूह रूपी पुतलियों को भी तोड़कर फेंक दे सकता है। यह उसी का कार्य है। यह शरीर हम नहीं है, इसका नाश अवश्यंभावी है। यही तो हुआ उपदेश। किंतु इस उपदेश की दुहाई देकर लोग अद्भुत व्यापार किया करते हैं। एक व्यक्ति ने उठकर कहा, हम देह नहीं हैं, अतएव हमारे माथे की पीड़ा दूर हो जाए। किंतु उसके सिर की पीड़ा दूर उसकी देह में न रहे तो फिर और कहां रहेगी? सहस्र सहस्त्र सिर की पीड़ाएं और सहस्र सहस्र देह आएं जाएं, उसमें हमारा क्या है? हमारा जन्म भी नहीं है, हमारी मृत्यु भी नहीं है, हमारे पिता भी नहीं है, माता भी नहीं, हमारा शत्रु भी नहीं है, मित्र भी नहीं है, क्योंकि वे सब ही हम हैं। हम ही अपने बंधु हैं, हम ही अपने शत्रु हैं, हम ही अखंड सच्चिदानंद हैं, हम ही वे हैं, हम ही वे हैं। यदि हम सहस्र देह में ज्वर और अन्यान्य रोग भोग करते रहें तो और लक्ष लक्ष देह में हम स्वास्थ्य संभोग कर रहे हैं। यदि सहस्र सहस्र देह में हम उपवास करें तो अन्य सहस्त्र देह में प्रचुर परिणाम में आहार कर रहे हैं। यदि सहस्र देह में हम दुहक भोग करते रहें तो सहस्र देह हम सुख का भोग कर रहे हैं। कौन किसकी निंदा करेगा, कौन किसकी स्तुति करेगा, किसे चाहेगा, किसे छोड़ेगा? हम किसी को जानते भी नहीं हैं, किसी का त्याग भी नहीं करते, क्योंकि हम समग्र ब्रह्मांड स्वरूप हैं। हम ही अपनी स्तुति कर रहे हैं, हम ही अपनी निंदा कर रहे हैं, हम स्वयं के दोष से स्वयं कष्ट पा रहे हैं और हम जो सुखी हैं वह भी हम निज की इच्छा से। हम स्वाधीन हैं, यही ज्ञान का भाव है। वे महासाहसी, भयहीन, निर्भीक हैं।
समग्र ब्रह्मांड नष्ट क्यों न हो जाए, वे हंसकर कहते हैं, उसका कभी अस्तित्व ही नहीं था, यह केवल माया और भ्रम मात्र है। इसी प्रकार वे अपनी आंखों के समक्ष जगत ब्रह्मांड को वास्तव में अंतर्हित होते देखते हैं और विस्मय के साथ प्रश्न करते हैं, यह जगत कहाँ था और कहाँ वह समा गया? इस ज्ञान के साधन के संबंध में आलोचना में प्रवृत्त होने के पहले हम एक और आशंका की आलोचना तथा उसके समाधान का यत्न करेंगे। अभी तक जो विचार किया गया उसने न्यायशास्त्र की सीमा बिंदु मात्र उल्लंघन नहीं की है। यदि कोई भी व्यक्ति विचार में प्रवृत्त हो तो जब तक वह सिद्धांत न करे कि एकमात्र सत्ता ही वर्तमान है और समग्र कुछ भी नहीं, तब तक उसके ठहरने का उपाय नहीं है। युक्तिपरायण मानव जाति के पक्ष में इस सिद्धांत का अवलंबन करने के अतिरिक्त और कोई गति नहीं है। किंतु इस क्षण प्रश्न यह है, जो असीम, सदापूर्ण, सदानंदमय, अखंड सच्चिदानंद स्वरूप है, वे इन सब भ्रमों के अधीन हुए किस प्रकार? यह प्रश्न ही जगत में सर्वत्र सब समय जिज्ञासित होता आ रहा है। साधारण प्रचलित रूप से प्रश्न इस प्रकार किया जाता है, इस जगत में पाप किस प्रकार आया? प्रश्न का यही प्रचलित और व्यावहारिक रूप है। दूसरा उसकी अपेक्षा अधिक दार्शनिक रूप है, किंतु उत्तर एक ही है। नाना रूप से, नाना भाव से, नाना प्रकार से यह एक ही प्रश्न जिज्ञासित हुआ है, किंतु निम्नतर रूप से प्रश्न करने पर उसकी ठीक मीमांसा नहीं होती, क्योंकि सेब, सांप और नारी की कहानी, यह कहानी बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट में है। ईश्वर ने आदि नर आदम और आदि नारी ईव का सृजन करके उन्हें नंदन कानन नामक सुरम्य उद्यान में स्थापित करके उस उद्यान के ज्ञान वृक्ष का फल खाने से मना कर दिया। किंतु शैतान ने सांप का रूप धारण करके पहले ईव का प्रलोभित किया और उसके पश्चात उसके द्वारा आदम को उस वृक्ष का फल भोजन करने को प्रलोभित किया। इससे ही उनमें भले बुरे का ज्ञान उपस्थित होकर पाप ने सर्वप्रथम पृथ्वी में प्रवेश किया। इस कहानी में इस तत्व की कुछ भी व्याख्या नहीं हुई। ऐसी अवस्था में प्रश्न भी जिस प्रकार शिशुओं जैसा है, उसका उत्तर भी उसी प्रकार है। किंतु वेदांत में इस प्रश्न ने अत्यंत गुरुतर आकार धारण किया है, यह भ्रम किस प्रकार आया? तथा उत्तर भी उसके अनुसार ही गंभीर है। उत्तर यह है कि असंभव प्रश्न के उत्तर की आशा मत करो। इस प्रश्न के अंतर्गत वाक्य परस्पर विरोधी हैं, अतः प्रश्न ही असंभव है। क्यों? पूर्णता शब्द से किसका बोध होता है? जो देशकाल निमित्त के अतीत है वह ही पूर्ण है। उसके पश्चात आप जिज्ञासा कर रहे हैं, पूर्ण किस प्रकार अपूर्ण हुआ? न्यायशास्त्र के पक्ष में अनुकूल भाषा में निबद्ध करने पर प्रश्न इस प्रकार होगा, जो वस्तु कार्य कारण संबंध के अतीत है वह किस प्रकार कार्य रूप में परिणत होती है? यहां तो आप ही अपना खंडन कर रहे हैं।
आपने पहले ही मान लिया है, वह कार्य कारण संबंध के अतीत है। उसके पश्चात आप जिज्ञासा कर रहे हैं, किस प्रकार वह कार्य में परिणत हुआ। कार्य कारण संबंध की सीमा के भीतर ही केवल प्रश्न जिज्ञासित हो सकता है। जितनी दूर तक देश काल निमित्त का अधिकार है, उतनी दूर तक यह प्रश्न करना ही निरर्थक है, क्योंकि प्रश्न न्यायशास्त्र के विरुद्ध हो उठता है। देश काल निमित्त की सीमा रेखा के भीतर किसी काल में उसका उत्तर दिया नहीं जा सकता, तथा उसके अतीत प्रदेश में जाने पर क्या उत्तर प्राप्त होगा, यह वहां जाने पर ही जाना जा सकता है। इसीलिए विज्ञ व्यक्ति इस प्रश्न के उत्तर के लिए विशेष व्यस्त नहीं होते। जब लोग पीड़ित होते हैं, तब किस प्रकार उस रोग की उत्पत्ति हुई, यह पहले जानना होगा। इस विषय में विशेष हठ न करके रोग जिससे मिट जाए, उसी के लिए प्राणपण से यत्न करते हैं। यह प्रश्न और एक आकार में जिज्ञासित हुआ करता है। यह पहले की अपेक्षा अधिक निम्न दृष्टि की बात तो है, किंतु इसका हमारे कर्म जीवन के साथ अधिक संबंध है एवं इससे प्रश्न अधिक स्पष्ट हो जाता है। प्रश्न ये है, इस भ्रम का किसने प्रसव किया? कोई सत्य क्या कभी भ्रम का प्रसव कर सकता है? कदापि नहीं। हम देख पाते हैं, एक भ्रम ही और एक भ्रम का प्रसव करता रहता है, वह पुनः एक भ्रम प्रसव करता है, इसी प्रकार चलता रहता है। भ्रम ही चिरकाल भ्रम का प्रसव किया करता है, रोग ही रोग का प्रसव करता रहता है, स्वास्थ्य कभी रोग प्रसव नहीं करता। जल और जल की तरंग में कोई भेद नहीं है, कार्य कारण का ही एक दूसरा रूप मात्र है। कार्य जब भ्रम है, तब उसका कारण भी अवश्य भ्रम होगा। यह भ्रम किसने प्रसव किया? अवश्य और एक भ्रम ने। इसी प्रकार तर्क करने पर तर्क का फिर अंत नहीं होगा, भ्रम का फिर आदि प्राप्त नहीं होगा। अब आपका एक प्रश्न केवल शेष रहेगा कि भ्रम का अनादित्व स्वीकार करने पर क्या आपका अद्वैतवाद खंडित नहीं हुआ? क्योंकि आप जगत में दो सत्ताएं स्वीकार कर रहे हैं, एक आप और एक वह भ्रम। इसका उत्तर यह है कि भ्रम को सत्ता कहा नहीं जा सकता। आप जीवन में सहस्र सहस्त्र स्वप्न देख रहे हैं, किंतु वे सब आपके जीवन के अंश स्वरूप नहीं हैं। स्वप्न आता है और फिर चला जाता है, उसका कोई अस्तित्व नहीं है। भ्रम को एक सत्ता अथवा अस्तित्व कहने पर वह आपाततः युक्तिसंगत प्रतीत तो होता है, किंतु वास्तविक रूप में वह केवल एक युक्तिहीन बात है। अतएव जगत में नित्य मुक्त और नित्य आनंद स्वरूप एकमात्र सत्ता है तथा वही आप हैं। अद्वैतवादियों का यही चरम सिद्धांत है। अब यह प्रश्न किया जा सकता है, ये जो विभिन्न उपासना प्रणालियां विद्यमान हैं, इन सब का क्या होगा? वे सब रहेंगी। वे केवल अंधकार में आलोक के लिए यत्न करना मात्र है, और इस प्रकार यत्न करते करते आलोक आएगा। हम अभी ही देख चुके हैं कि आत्मा अपने को देख नहीं पाती। हमारा समग्र ज्ञान माया या मिथ्या के जाल में अवस्थित है। मुक्ति उसके बाहर है। इस जाल में दासत्व है। इसका सब कुछ ही नियमाधीन है। उसके बाहर और कोई नियम नहीं है। यह ब्रह्मांड जितनी दूर तक है, उतनी दूर तक सत्ता नियमाधीन है। मुक्ति उसके बाहर है।
जितने दिन आप देशकाल निमित्त के जाल में विद्यमान हैं, उतने दिन तक आप मुक्त हैं, यह बात कहना निरर्थक है, क्योंकि इस जाल में समग्र ही कठोर नियम में कार्य कारण श्रृंखला में बद्ध है। आप जो भी चिंतन करते हैं वह पूर्ण कारण कार्य स्वरूप है। प्रत्येक भाव ही कारण का कार्य स्वरूप है। इच्छा को स्वाधीन कहना संपूर्ण निरर्थक है। ज्यों ही वह अनंत सत्ता मानो इस मायाजाल के भीतर पड़ती है, त्यों ही वह इच्छा का आकार धारण करती है। इच्छा मायाजाल में आबद्ध उस पुरुष का किंचित अंश मात्र है। इसलिए स्वाधीन इच्छा शब्द का कोई अर्थ नहीं है। स्वाधीनता अथवा मुक्ति के संबंध में यह सब वागाडंबर और वृथा तर्क है। माया के भीतर स्वाधीनता नहीं है। प्रत्येक व्यक्ति ही चिंतन में, मन में, कार्य में पत्थर के एक खंड अथवा इस मेज के समान बद्ध है। हम आप लोगों के सम्मुख व्याख्यान दे रहे हैं और आप सब हमारी बातें सुन रहे हैं। यह दोनों ही कार्य कारण नियम के अधीन है। माया से जितने दिन आप बाहर नहीं आते, उतने दिन स्वाधीनता अथवा मुक्ति नहीं है। वह मायातीत अवस्था ही आत्मा की यथार्थ स्वाधीनता है। किंतु मनुष्य कितना ही तीक्ष्ण बुद्धि क्यों न हो, यहाँ की कोई भी वस्तु स्वाधीन या मुक्त नहीं हो सकती। इस युक्ति की सत्यता या बल कितने ही अधिक स्पष्ट रूप से क्यों न दिखें, सभी को बाध्य होकर आप सबको स्वाधीन मानना पड़ता है। ऐसा किए बिना रहा नहीं जा सकता। जब तक हम न कहें कि हम स्वाधीन हैं, तब तक कोई काम ही नहीं चल सकता। इसका तात्पर्य यह है कि हम जिस स्वाधीनता की बात कह करते हैं, वह अज्ञान रूप मेघराशि के भीतर से निर्मल नीलाकाश रूप उसी शुद्ध बुद्ध मुक्त आत्मा का चकित दर्शन मात्र है, और नीलाकाश रूप वास्तविक स्वाधीनता अर्थात मुक्त स्वभाव आत्मा उसके बाहर विद्यमान है। यथार्थ स्वाधीनता इस भ्रम में, इस मिथ्या में, इस व्यर्थ के संसार में, इंद्रिय मंदे समन्वित इस ब्रह्मांड में रह नहीं सकती। ये समग्र अनादि अनंत स्वप्न जो हमारे वश में नहीं है, जिन सबको वश में लाया भी नहीं जा सकता, जो अव्यवस्थित हैं, भग्न और असामंजस्यमय हैं, उन्हीं समग्र स्वप्नों को लेकर हमारा यह जगत है। आप जब स्वप्न में देखते हैं कि बीस सिर वाला एक दैत्य आपको पकड़ने के लिए आ रहा है और आप भाग रहे हैं, तब आप उसे विचित्र नहीं समझते। आप मानते हैं यह तो ठीक ही हो रहा है। हम जिसे नियम कहते हैं वह भी उसी प्रकार का है। जो कुछ आप नियम के रूप में निर्दिष्ट करते हैं, ये सब केवल आकस्मिक घटना मात्र है, उसका कोई अर्थ नहीं है। इस स्वप्न की अवस्था में ही आप उसे नियम कहकर अभिहित करते हैं। माया के भीतर जहां तक यह देश काल निमित्त का नियम विद्यमान है, वहां तक स्वाधीनता अथवा मुक्ति नहीं है, और विभिन्न उपासना प्रणाली समूह सभी इस माया के अंतर्गत है। ईश्वर की धारणा एवं पशु और मनुष्य की धारणा सभी इस माया के भीतर है, इसलिए सभी संभाव से भ्रमात्मक हैं, सभी स्वप्न मात्र है। साथ ही आजकल हमें बहुत से अतिबुद्ध दिग्गज देखने को मिलते हैं। आप उनके समान तर्क अथवा सिद्धांत न कर बैठें, इस विषय में सावधान हो जाइए। वे कहते हैं ईश्वर धारणा भ्रमात्मक है, किंतु इस जगत की धारणा सत्य है। वास्तव में ये दोनों धारणाएं एक ही भित्ति पर प्रतिष्ठित हैं। उन्हें कि केवल यथार्थतः नास्तिक होने का अधिकार है, जो इहजगत और परजगत दोनों अस्वीकार करते हैं।
दोनों ही एक युक्ति पर प्रतिष्ठित है। ईश्वर से लेकर क्षुद्रतम जीव पर्यंत, आप ब्रह्मस्तंभ पर्यंत उसी एक माया का राजत्व है। एक ही प्रकार से उनके अस्तित्व की प्रतिष्ठा अथवा अस्तित्वहीनता सिद्ध होती है। जो व्यक्ति ईश्वर धारणा को भ्रमात्मक समझता है, उसको निज की देह और निज के मन की धारणा को भी भ्रमात्मक समझना उचित है। जब ईश्वर उड़ जाते हैं, तब देह और मन उड़ जाता है, और जब दोनों का ही लोप हो जाता है, तभी जो यथार्थ सत्ता है वह चिरकाल के लिए रह जाती है। वहां आंखें जा नहीं सकती, वाक्य भी जा नहीं सकता, मन भी नहीं। हम उसे देख नहीं पाते और जान भी नहीं पाते। इसका तात्पर्य हम अब समझ पा रहे हैं कि जितनी दूर तक वाक्य, चिंतन अथवा बुद्धि ये सब जा सकते हैं, उतनी दूर तक माया का अधिकार है, उतनी दूर तक सब बंधन के भीतर है। सत्य उनके बाहर है, वहां चिंता, मन अथवा वाक्य कुछ भी पहुंच नहीं सकता। यहां तक विचार द्वारा तो स्पष्ट समझा गया, किंतु अब साधना की बात आ रही है। इन सब कक्षाओं में वास्तविक शिक्षा का विषय साधना है। इस एकत्व की उपलब्धि के लिए क्या किसी प्रकार की साधना का प्रयोजन है? निश्चित रूप से है। साधना द्वारा आप लोगों को ब्रह्म बनना होगा, यह बात नहीं है। आप लोग पहले से ही वह हैं। आप लोगों को ईश्वर बनना होगा अथवा पूर्ण बनना होगा, यह बात सत्य नहीं है। आप सदैव पूर्ण स्वरूप हैं और जिस क्षण ही आप सोचते हैं आप पूर्ण नहीं हैं, वह तो एक भ्रम है। यह भ्रम जिसके कारण आप लोगों को अमुक पुरुष, अमुक नारी का बोध होता है, अन्य एक भ्रम द्वारा दूर हो सकता है और साधना अथवा अभ्यास ही वह अन्य भ्रम है। आग आग को खा जाएगी। आप एक भ्रम को नष्ट करने के लिए दूसरे भ्रम की सहायता ले सकते हैं। मेघ का एक खंड आकर मेघ के दूसरे खंड को हटा देगा, अंत में दोनों ही चले जाएंगे। तो ये साधनाएं क्या है? हमें सर्वदा ही स्मरण रखना होगा कि हम जो मुक्त होंगे यह बात नहीं है। हम सदा ही मुक्त हैं। हम बद्ध हैं, इस प्रकार की भावना मात्र ही भ्रम है। हम सुखी हैं अथवा असुखी हैं, इस प्रकार की भावना मात्र ही गुरुतर भ्रम है। और एक भ्रम आएगा कि हमें मुक्त होने के लिए साधना, उपासना और चेष्टा करनी होगी। ये भ्रम आकर पहले भ्रम को भगा देगा, तब दोनों ही भ्रम दूर हो जाएंगे। मुसलमान गण शृगाल को अत्यंत अपवित्र मानते हैं, हिंदू भी उसी प्रकार कुत्ते को अपवित्र मानते हैं। अतएव यदि शृगाल और कुत्ता भोजन को छू ले तो उसे फेंक देना पड़ता है, उसे फिर कोई खा नहीं सकता। किसी मुसलमान के घर एक शृगाल घुसकर मेज पर से कुछ खाद्य खाकर भाग गया। वह व्यक्ति बड़ा ही निर्धन था। उसने अपने लिए उस दिन अत्यंत उत्तम भोजन का आयोजन किया था और भोज्य द्रव्य सबका सब शृगाल के स्पर्श से अपवित्र हो गया। अब उसे खाने का उपाय नहीं रहा। अतः उसने एक मुल्ला के निकट जाकर निवेदन किया, साहब, निर्धन का एक निवेदन सुनिए। एक शृगाल आकर हमारे खाद्य में से कुछ लेकर खा गया, उसका कोई उपाय कीजिए। हमने अत्यंत सुखाद्य वस्तुएं बनाई थीं। हमारी बड़ी इच्छा थी कि परम तृप्ति से हम वह सब भोजन करें। इतने में नीच शृगाल आकर सब नष्ट करके चला गया। आप इसकी जो भी हो कुछ व्यवस्था कर दीजिए।
मुल्ला ने क्षण भर कुछ सोचा। उसके पश्चात उसने एक सिद्धांत स्थिर करते कहा, इसका एकमात्र उपाय है, एक कुत्ता ले आकर जिस थाली से शृगाल खा गया, उसी थाली में से उसे कुछ खिलाना होगा। कुत्ते और शृगाल में तो नित्य का वैमनस्य है, अतः शृगाल की जूठन भी तुम्हारे पेट में जाएगी, कुत्ते की जूठन भी जाएगी। ये दोनों जूठन वहां परस्पर झगड़ा करेंगी, तब सब शुद्ध हो जाएगा। हम लोग भी बहुत कुछ इस प्रकार की ही समस्या में पड़ गए। हम अपूर्ण हैं, ये एक भ्रम है। हमने उसे दूर करने के लिए और एक भ्रम की सहायता ली कि हमें साधना करनी होगी। इस क्षण एक भ्रम को दूर कर देगा, जैसे हम एक कांटा निकालने के लिए दूसरे कांटे की सहायता ले सकते हैं और अंत में दोनों ही कांटे फेंक देते हैं। ऐसे व्यक्ति विद्यमान हैं जिनके लिए एक बार तत्वमसि सुनने पर ही तत्क्षण ज्ञान का उदय होता है। क्षण मात्र में यह जगत उड़ जाता है तथा आत्मा का यथार्थ स्वरूप प्रकाशित होने लगता है, किंतु और सबको इस बंधन की धारणा दूर करने के लिए कठोर यत्न करना होता है। प्रथम प्रश्न यह है, ज्ञानयोगी होने के अधिकारी कौन है? वे ही जिनमें निम्नलिखित साधन संपत्तियां हैं। प्रथमतः इहामुत्र फल भोग विराग। इस जीवन में अथवा परजीवन में सब प्रकार के कर्मफल और सब प्रकार की भोगवासना का त्याग। यदि आप ही इस जगत के सृष्टा हैं तो आप जो इच्छा करेंगे वही पाएंगे, क्योंकि आप वह अपने भोग के लिए सृजन करेंगे। केवल इतना ही कि किसी को शीघ्र अथवा किसी को विलंब से यह फल लाभ होता है। कोई कोई तत्क्षण उसे प्राप्त करते हैं, अन्य के पक्ष में उनके समस्त भूत संस्कार उनकी वासना पूर्ति में बाधा डालते रहते हैं। हम इह जन्म अथवा पर जन्म की भोगवासना को सर्वश्रेष्ठ स्थान दिया करते हैं। इह जन्म अथवा पर जन्म अथवा आपका किसी प्रकार का जन्म है, यह पूर्ण रूप से अस्वीकार कीजिए, क्योंकि जीवन मृत्यु का ही नाम अंतर मात्र है। आप जो जीवन संपन्न प्राणी हैं, यह भी अस्वीकार कीजिए। जीवन के लिए कौन व्यस्त है? जीवन एक भ्रम मात्र है, मृत्यु उसका और एक पहलू मात्र है। सुख इस भ्रम का ही एक पहलू है और दुख दूसरा एक पहलू। सब विषय में ही इसी प्रकार है। जीवन अथवा मृत्यु को लेकर आपका क्या हुआ? यह सब तो मन की सृष्टि मात्र है। इसे ही इहामुत्र फल भोग विराग कहते हैं। इसके पश्चात शम अथवा मन के संयम की आवश्यकता है। मन को ऐसा शांत करना होगा कि वह फिर तरंग के आकार में बदलकर विभिन्न प्रकार की वासनाओं का लीला क्षेत्र न बने। मन को स्थिर रखना होगा। बाहर के अथवा भीतर के किसी कारण से उसमें तरंग न उठे, केवल इच्छा शक्ति द्वारा मन को संपूर्ण रूप से संयत करना होगा। ज्ञान योगी शारीरिक अथवा मानसिक किसी प्रकार की सहायता नहीं लेते। वे केवल दार्शनिक विचार, ज्ञान और निज की इच्छा शक्ति, इन सब साधनों के प्रति विश्वासी है। उसके बाद तितिक्षा किसी प्रकार का विलाप किए बिना सब दुखों को सहना। जब आपका किसी प्रकार का अनिष्ट घटित होगा, उस ओर ध्यान नहीं दीजिएगा। यदि सामने एक बाघ आए, स्थिर होकर खड़े रहिए।
भागेगा कौन? अनेक व्यक्ति हैं जो तितिक्षा का अभ्यास करते हैं और उसमें कृतकार्य होते हैं। ऐसे व्यक्ति अनेक हैं जो भारत में ग्रीष्म ऋतु में प्रखर मध्य रुद्म दो छद्म के ताप में गंगा तीर पर सोए रहते हैं। शीतकाल में गंगा जल में सारे दिन डूबे रहते हैं, उसकी कुछ परवाह ही नहीं करते। अनेक व्यक्ति हिमालय की तुषार राशि में बैठे रहते हैं, किसी प्रकार के वस्त्र आदि के लिए विचार भी नहीं करते। ग्रीष्म ही अंततः क्या है, शीत ही अंततः क्या है, ये सब आए जाए, हमारा उसमें क्या है? हम तो शरीर नहीं है। इस पाश्चात्य देश समूह में इसे विश्वास करना कठिन है, किंतु इस प्रकार लोग किया करते हैं, यह जानना अच्छा है। जिस प्रकार आपके देश के लोग तोप के मुंह में अथवा युद्ध क्षेत्र के बीच में कूद पड़ने में साहस दिखाया करते हैं, हमारे देश के व्यक्ति उसी प्रकार दर्शन शास्त्र के अनुसार चिंतन प्रणाली नियमित करने में और उसके अनुसार कार्य करने में साहस दिखाते हैं। वे इसके लिए प्राण दिया करते हैं। हम सच्चिदानंद स्वरूप हैं, सोहम सोहम। प्रतिदिन के कर्म जीवन में विलासिता को बनाए रखना जिस प्रकार पाश्चात्य आदर्श है, उसी प्रकार हमारा आदर्श कर्म जीवन में सर्वोच्च मूल्य के आध्यात्मिक भाव की रक्षा करना है। हम इसके द्वारा यही प्रमाणित करना चाहते हैं कि धर्म केवल कथा नहीं है, किंतु इस जीवन में ही धर्म को सर्वांग संपूर्ण रूप से कार्य में परिणत किया जा सकता है। यही तितिक्षा है, सब कुछ सहन करना, किसी विषय में असंतोष प्रकट न करना। हमने स्वतः ऐसे व्यक्ति देखे हैं जो कहते हैं, हम आत्मा हैं, हमारे निकट ब्रह्मांड का भी गौरव क्या है? सुख, दुख, पाप, पुण्य, शीत, उष्ण, ये सब हमारे पक्ष में कुछ भी नहीं है। यही तितिक्षा है। देह के सुख भोग के लिए दौड़ना नहीं है। धर्म क्या है? धर्म का अर्थ क्या इस प्रकार प्रार्थना करना है कि हमें यह दो, वह दो? धर्म के संबंध में ये सभी धारणाएं प्रमाद हैं। जो धर्म को इस प्रकार का मानते हैं, उनमें ईश्वर और आत्मा की यथार्थ धारणा नहीं है। हमारे गुरुदेव कहा करते थे, चील गिद्ध बहुत ऊंचे उड़ते हैं, किंतु उनकी दृष्टि रहती है जानवरों के शव की ओर। जो हो, आप में धर्म के संबंध में जो सब धारणाएं हैं, उनका फल क्या है बताइए तो सही। रास्ते स्वच्छ करना और उत्तम प्रकार का अन्न वस्त्र एकत्र करना। अन्न वस्त्र के लिए कौन चिंता करता है? प्रतिमुहूर्त लाखों व्यक्ति आ रहे हैं, लाखों जा रहे हैं, कौन परवाह करता है? इस क्षुद्र जगत के सुख दुख को ग्राह्य मानते ही क्यों हैं? यदि साहस हो, उनके बाहर चले जाइए, सब नियमों के बाहर चले जाइए। समग्र जगत उड़ जाए, आप अकेले आकर खड़े होइए। हम निरपेक्ष सत्ता हैं, निरपेक्ष ज्ञान और निरपेक्ष आनंद स्वरूप। सोहम सोहम।